नमस्कार स्वागत है आपका गुड मॉर्निंग स्वादेश में और मैं हूँ आपके साथ पूजात बाठी आज है एक्सपाइरी का दिन किन लेवल्स पर हो सकती है एक्सपाइरी ये होगा आज का बड़ा सवाल कर जिस तरह की कमजोरी हमें देखी थी बाजार में दिन भर के उतार चड़ाव के बाद निफ्टी और सेंसेक्स दोनों में ही उपी सरों से करीब करीब 100 अंकों तक की गिरावट देखने को मिली है और 18,200 के आसपास निफ्टी ने कल क्लोजिंग दी है तो आज के लेवल्स क्या रहेंगे किन सतरों पर आपको नज़र रखनी है इस पर भी हम बात करेंगे हमारे साथ मार्केट पर स्ट्राटेजी देने के लिए ब्रिजेश सिंग जुडेंगे और नतीजों खबरों वाले शेर्स की पूरी डिटेल लेंगे शरत से इसके अलावा ब्रोक्रेज हाउस के रडाट पर आज कौन कौन से स्टॉक्स हैं ये ख्याती हमें समझाएंगे और कुछ और भी नतीजों पर हम बात करेंगे क्योंकि कर बाजार बंद होने के बाद भी ठेसाई नंबर्स देखने को मिले हैं इसके अलावा एशे मार्केट से किस तरह का इस वक्त संकेत मिल रहा है ये भी हम बात कर लेते हैं इसके बाद समझेंगे कि ग्लोबल मार्केट में इस वक्त किसरा की हलचल देखने को मिल रही है एक्स जेक्स निव्टी पर देखेंगे तो हलकी बड़त के साथ 17 अंक उपर इस वक्त कारोबार कर रहा है निकई में देखें लेकिन यहाँ पर कमजोरी है करीब 288 अंको की कमजोरी निकई में देखने को मिल रही है हैंसेंग भी सपाथी है और शांगाई की भी कमजोर शुरूबात देखने को मिल रही है तो Asia Market से अगर शुरुआत कहeenगे तो सुथ शुरुआत से मिले जुले संकेत इस वक्त देखने को मिल रहे है ऐशे मार्के छे देखना होगा आगे किसरा का development यहाँ पर देखने को मिलता है लेकिन इस अगर global market से मिले किसरा के संकेत है इस पर भी बात कर लेते हैं और अगर अमेरिकी बाजारों की बात करें तो वहाँ पर मुनाफ़ा वसूली देखने को मिली है हमने देखा था कि लगातार अच्छे नतीजों के दम पर शांदार तेजी बनी हुई थी अमेरिकी बाजारों में भी लेकिन अब उस पर ब्रेक लगा तीन दिनों की तेजी पर और डाउ में देखी करीब करीब 266 नकों की गिरावट देखने को मिली है और S&P में भी दो दिनों की तेजी के बाद आधा परसंट की गिरावट के साथ कर S&P का वार्केट भी बंद हुआ तो यह जो अच्छे नतीजे आ रहे थे उसके बाद हमने देखा कि कल अमेरिकी बाजारों में मुनाफ़ा वसूली देखने को मिली है अगर S&P 500 कामपटियों की बात करे तो 80% नतीजे जो थे वो अनुमान से बहतर देखने को मिले हैं जो की इस बाजार को लीड भी कर रहा था और अगला जो ट्रिगर है वो GDP आकडो का है तीसरी तिमाई की GDP के अनुमान कैसे रह सकते हैं इस पर भी निवेशिकों की नजार रहेगी लेकिन इस पर एक आपको आखड़े बता देते हैं अगर अमेरिकी बाजारों में तेजी की बात करें तो देखें डाव जोन्स में अब तक ऑक्टूबर में 5% तक की देजी देखने को मिल चुकी है नैस्डेक भी करीब 5,5% चड़ा है और S&P 500 में भी करीब 5,5% की तेजी यहां पर देखने को मिली है तो शांदा तेजी थी लेकिन कल मुनाफ़ा वसूली हावी थी अमेरिकी बाजारों में मैं दूसरे तरफ कच्छे तेल की बात करें तो वहाँ पर भी कल नर्मी देखी गई है अमेरिका में भंडा घटा है और उसके चलते जो क्रूड है वहाँ पर हलकी गिरावट देखने को मिली और ब्रेंट 83 डॉलर के करीब कल कारोबार करता हुआ दिखाए दिया और 22 अप्लाइ में काफी बड़ात होने की बात यहां पर की जा दिया तो यह कुछ तमाम फैक्टर्स थे जिसकी वज़े से हमने देखा कि क्रूड में कल नर्मी देखने को मिली है तो इन तमाम संकेतों को आज के लिए कैसे समझना चाहिए इस पर भी हम आगे बात करेंगे लेक अगरे बाजार को सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन बाकी जो तमाम इस वक्त क्यूज मिल रहे हैं जो संकेत आ रहे हैं वो हलके सुस्त संकेत इस वक्त देखने को मिल रहे हैं लेकिन एक्सपारी का दिन है भारती बाजारों के लिए अर्निंग्स भी इस वक्त एक एक करके आ रही हैं बड़ी दिगज कंपनी के अर्निंग्स आ रहे हैं तो उ पर शुक्रिया समय देने के लिए हम तब हम संकेतों को देख रहे थे इस वक्त आज और आज एक्सपाइरी भी है तो इसको देखते हुए आज के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे अब रिजिश जी आपका आवाज आ दिये अचली बिजिश जी से संपर्क नहीं हो पा रहा है हमारा उनसे वापस से जुड़ने की कोशिश करेंगे और बैंक रिफ्ट रिफ्ट में क्या करना चाहिए इसवर ही बात करेंगे के लावा स्टॉक स्पेसिफिक रणी थी आज के लिए क्या लेकि चैली चाहिए इसवर भी हमांके डिस्कुशन करेंगे लेकिन क्यूंके एक्सपाइरी की हम बात करेंगे और हमने जो पोल कराया उसमें भी करीब-करीब 10% जानकारों का यही मानना है कि आज का जो लेवल ह आज एक्सपाइरी की लेवल पर होती है लेकिन अब बात कर लेते हैं कुछ खबरों की और नतीजों की कलबाजार बंधने के बाद भी धे सारी कमप्टी आठ निफ्टी कमप्टियों के नंबर आने थे मारूति के नंबर आ चुके थे लेकिन उसके अलावा भी काफी सारी जिन्होंने अपने नतीजे घोशित किया और शरद मेरे साथ जोड़ चुके है पूरी निटेश लेकर शरद दुन मॉनिंग सबसे पहले तो बताइए निफ्टी के नतीजों के बारे में एक करके कौन कौन से कामपनी है जिनके नंबर आया है कैसे रहे तो टाइटन के सिजन है वेडिंग सीजन स्टार्ट हो रहा है तो इस पे बहुत एक पॉजिटिव मोमेंटम जो है ओवराल जो है मार्केट में देखने मिल रहा है और पैट जो है लगबग तीन गुना बढ़ चुका तो एक अच्छा मूव है और इसके लावर डिमांड रिसरजंस हुई इस टॉक में बजाज आज अटो भी रहेगा फोकॉस में शांदार नतीजे आए है एक स्पोर्स फरंट में अच्छी मूवमेंट देखने मिली नमबर जो है आपके रेविन्यू ले ले जिए अबिड़ ले जिए मार्जिन्स ले ले जिए तीनों में अच्छी एस्टिमें नमबर आये हैं और याद रखे का कंपणी एक इंकॉर्परेट भी कर लिए अपनी फाइनाइंस की कंपनी नबी एफसी ताकि वह बिजनस कर पाएं आपके जो है सोल फाइनांसिंग कर पाएं अपने प्रोडक्ट के लिए तो एक इंपॉर्टन डवलाप्मेंट है आई टी पेपर बोर्ड की जो वॉल्यूम से उन में भी ओल्मोस लाइफ ताइम हाई पर है और ऑक्यूपेंसी जो होटल के बिजनस है उसमें भी लगबग तीन गोना बढ़ातरी हुई है एलेंटी में लगबग इनलाइन सेट अफ नंबर आये थे और रेविन्यूज जो है सब पा थोड़े बिलोव एस्टिमेट्स आए लेकिन पाट में जो है अबवव एक्सपेक्टेशन का था और NPA थोड़ी सी एसेट कॉलिटी में थोड़ी सी पेन देखने मिली है अब थोड़ी से वीक नतीजे के बात कर लेते जिसमें जो आज स्टॉक में दबाव देखने मिल सकत तीनो पारमिटर में नेट प्रीमिम ले लिजाए पाट ले लिजाए यह सब बिलोव एनलिस्ट एस्टिमेट्स आए है लेकिन जो थर्टींत मन्थ परसेंसी रेशियो है उसमें थोड़ी सी इंप्रूव्मेंट देखने मिली है और आखरी स्टॉक के बारे में बात करेंग 64% पर आया है तो यह overall निफ्टी के नतीजे है जहाँ पर आज इंपक्ट देखने मिलेगा पूजा बिल्कुर तो एक एक करके देखे अपने आपको बताया अच्छे नतीजे के बारे में मिंक्स्ट और वीक तो यहाँ पर आज आप नज़रा सकते हैं कुछ आक्शन देखने को मिलेगा शरत आप बने रही है हमारे साथ क्योंकि मार्केट पर एक रणीती ले लेते हैं ख़बरों वाले शेयर्स के लिए आपके पास फिर से आएंगे और ब्रिजेश मेरे साथ जोड़ चुके अब्रिजेश गुड़ मॉर्निंग आप से समझना चाहेंगे क्योंकि आज एक्सप एक मंतली एक्सपाइरी है और उसके लिहास से आपको वालिडिटी दीखने को मिलेगी और जिस हिसाब से इसमें इंडिकेशन दीख रहा है मेरे को कि अगर हम निफ्टी की अगर हम बात करें स्पेशली तो निफ्टी में थोड़ा दावार है एस कंपेर टू बैंक अगर आप सपोर्ट की बात करेंगी तो 17,800 का सपोर्ट है और उसके उपर साइकलोजिकल लेवल 18,030 से लेके 18,070 का है तो यह दो लेवल महत्तपूने नीचे के लिए तो मेरा ऐसा मानना है कि consolidation session रहेगा लेकिन उपरी लेवल पर विक्वाली देखने को मिलेगी तो expiry की अगर मैं कहूं बात expiry मेरे को लगता है कि मोटा मोटा 18,200, 18,240 के बीच में आपको निफ्टी में देखने को रहेगी रही बात बैंक निफ्टी की तो चार्ट के अनुसा बैंक निफ्टी और अगर मैं कंपर करूं तो वह आउट परफॉर्म कर रहा है नो डाउट ओवर अल प्राइवेट सेक्टर बैंक और पीर से बैंक में जो गतीरी देखने को मिली है वो पॉजिटिविटी ही दरशाती है और इसका मेरे मानना यह है कि इसका 39,900 और 40,500 के आस पास में बहुत यह लेवल एक महत्वपून डेवल रहेगा रजिस्टेंस के लिए रही बात एक्सपारी की तो मेरा ऐसा मानना है कि 41,100 से लेके 41,300 की बीच में अक्टूबर स्रीडिस की एक्सपारी देखने को मिलेगी तो रेक्सपारी के लिए लेवल भी आपको बता दी कि निफ्टी बैंक में निशले सरू से एक कबाइंग देखने को मिल सकती है बिजिश आप से आज के लिए यह भी समयना चाहेंगे कि ट्रेडिंग स्पेसिफिक रड़नीती आज क्या आप डाके चले तो देखी पूझा जी दो कॉल हैं ऐसा मेरा यह मानना है कि बैंक निफ्टी आउट प्रफॉर्म करेगा निफ्टी को बड़ इसका मतलब यह नहीं कि सारे बैंकिंग स्टॉक्स में तीजी देखने को मिलेगी उसमें प्राइवेट सेक्टर बैंक में एक स्टॉक जो वीक मुझे लग रहा है वो आपका बंदन बैंक है अगर हम बंदन बैंक के डेली चार्ट को देखें तो कल के सतर में एक कैंडल सिक्स वार मिशन होगता जिसको बैरिश एंगल्फिंग कैंडल सिक्स बोलते हैं उसक 288 और 285 के निकलते हैं नीचे के सतर में आज के सतर में एक से दो दिन के लिहास से ये टार्गेट अचीव हो जाने चाहिए दूसरी जो कॉल है वो UPL से है अगर हम UPL का डेली चार्ट देखें तो उसमें एक वुल्फ बैटन फॉर्मिशन हुआ है जो कि एक बुलिश फॉर 288 का है ये मेरे को ऐसा मानना कि एक से दो दिन के लिया से ये टार्गेट अचीव हो जाने चाहिए और अगर 770 के उपर अगर बंद देता है तो आप ये मान के चलिए इसमें और एक रैली आपको देखने को मिलेगी जो लगवक 820 को लेके जाएगी लेकिन conservative target 780 का लेके च सकती है नजर रखेस पर और UPR में खरदारी करने की राय आपको दे जारी है अब आगे बढ़ते हैं खबरो वाले shares जान लेते हैं और इसको बताने के लिए शर्द हमार साथ बने हुए शर्द बताइए सबसे पहले पूजा bank of baroda रहेगा focus में officials क्यारे कि CBI ने अरेस्ट किय हैं लगबग 6 persons को जो 6000 करोड के जो remittance scam होई थी bank of baroda के अगला focus रहेगा stock Adani Ports जो plan कर रहे हैं कि उनकी जो माइनमार की investment है उनसे वो एक टाइप से divestment की opportunities खोज रहे हैं उस चीज़ पो लेके उसके लावा NCLT ने अड्मिट किया है Yes bank की petition Dish TV के against जो hold कर पाएं EGM को और Inves को ने NCLT को कहा कि वो appeal कर सकते है जी के case में अगली hearing है November 16 को future retail भी रहेगा focus में वो challenge कर रहे हैं आपके Singapore के arbitration ruling को जो दिली के high court ने दी थी और वो चाहते हैं कि वो जो ban है वो lift करें ताकि वो deal जो है आगे बढ़ पाए reliance के लिए HCL Tech जो है एक नया platform start किया है Wi-Fi services के लिए और वेदानता भी रहेगा focus में क्योंकि वो intention दिखा है कि वो डाइवेस्ट करेंगे अपनी copper mine जो Australia में है तो लगभग एक अच्छा payout लगभग 100 से लेके 150 मिलियन डॉलर्स तक का payout expectations है और आखिर में jubiland foodworks रहेगा focus में है hashtag loyalty में लगभग 35% हिसेधारी जो है खरदे की company और ये लगभग 25 करोड का investment रहेगा तो ये सारे news रहेंगे आपके ख़बर के दमप है अच्छा बहुत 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 तरशुक्रिया इसाइड details देने के लिए तो ये कुछ आठ बड़ी ख़बर हैं जहांपर की आज हमारा focus रहेगा लेकिन चलिए बागे बढ़ते हैं और कुछ और भी नतीजों पर focus कर लेते हैं आज आने वाले नतीजों में मेरको आज अपने दूसरी तिमाही के नतीजे जारी करेगा और नतीजे कैसे रह सकते हैं ये भी समझ लेते हैं और ये बताने के लिए मेरे साथ मेरी सयोगी विनी जोचिकी है मेरिको के नतीजों से क्या नोबाल है मेरिको के Q2 Numbers में हम लोग expect कर सकते कि company का revenue growth strong होगा 20% revenue growth हम लोग expect करें और company ने अपने Q2 operational update में भी कहा था कि उनका revenue growth जो होगा वो around lower 20s में होगा तो हम लोग का expectation around है 20% growth पर जो impact और जो trend चल रहा है FMCG segment में कि margins पर pressure है क्योंकि raw material price काफी बढ़ गई है तो उसकी बज़े से obviously मेरिको पे भी pressure बढ़ रहा है मेरिको के margins पे भी pressure आने वाला है और मेरिको के margins contract होने वाला है around 200 basis points पे तो EBITDA margins हम लोग जो expect करें वो है around 17.56% पे EBITDA margins expect करें mainly copra prices जो थे मेरिको के लिए वो तो कम हुए पर उसकी अलावा जो edible oil prices है वो काफी बढ़ गए और other raw material जो use होते है वो उसके prices काफी बढ़ गए और उसके pressure तो continue होई रहा है margins पे और उसकी वज़े से हम लोग pressure देख रहे है EBITDA margins पे उसके अलावा उसकी वज़े से profit line जो bottom line भी हो भी उसमें भी हम लोग सिर्फ 6% growth ही expect कर रहे है ये time on a year on year basis तो top line growth काफी strong है bottom line growth और margins थोड़े low लग रहे है ये time around overall जो हम लोग factors देखेंगे, commentary में देखेंगे क्या expect करेंगे कि outlook क्या दे रहे है कंपनी अपने raw material पे उसका pricing अभी क्या है pricing strategy क्या होने वाली है company की आगे जाके plus margins का क्या expectation है उनकी क्या expectations है आगे जाके margins पे वो important factor है देखने के लिए commentary में उसके अलावा international segments ने कैसे perform किया है copra pricing कैसे raw material pricing अभी कैसी है और new product pipeline क्या है Mariko में वो factors हम लोग watch out करेंगे Mariko के Q2 earnings में तो ये थे Mariko के नतीजों का अनुमान margins पे नज़र रखे क्योंकि विमाही दरते माही यहाँ पर सुधार देखने को मिल सकते हैं लेकिन सालाना आधार पर numbers थोड़े कम नज़र देखने को मिल सकते हैं और बाकी सारे numbers और जो factors रोगे उस पर भी हमारी नज़र बनी रहेगी बाबा शुक्रिया विन इसाइड डीटियर्स देने के लिए अब आगे पढ़ते हैं और कुछ और भी trading calls पर नज़र डाल लेते हैं Bridges ने हमें बंधन बैंक और UPR में trading की रणीती सुझायती इसके लाबा निर्मलबांक Securities की तरफ से भी दो calls आ रही हैं और दोनों में ही खरदारी करने की राय है पहला है Tata Motors यहाँ पर खरदारी करके चलिए 530 के लक्षे के लिए stop loss होगा 480 का और दूसरा जो call है वो है SBI SBI में आज खरदारी करने की रणीती यह सुझा रहे हैं 540 के लक्षे के लिए stop loss होगा 510 का यह है निर्मलबांक Securities की call और इसके लाबा सिंट्रिम ब्रोकिंग की तरफ से भी कुछ calls आई है और इसमें IT stocks Infosys में खरदारी करने की राय देख रहे हैं 1780 के लिए और जो दूसरा stock है वो है Sun Pharma 855 की target के लिए आप खरदारी करके चल सकते हैं इसमें और stop loss होगा 810 का तो तमाम जितने भी stocks आज जादा तर जो रणीती मिल रही है वो large cap stocks के तरफ मिल रही है तो यहाँ पर आज आप नज़र रखे Tata Motors, SBI, Infosys और Sun Pharma इनमें हैं आज ट्रेडिंग में खरदारी करने के मौके आपको देखने को मिल रहे हैं लेकिन चली अब आगे बढ़ते हैं और commodity market में आज किस तरह का action देखने को मिल सकता है यह भी समझ लेते हैं और strategy बताने के लिए हमारे साथ इस वग मेरे इसाब से जो precious metals pack है I think उस पे काफी सारा action है in fact crude oil में भी हमने कल के session में एक अच्छा action आते हुए देखा था तो मेरी strategy इन तीनों commodities में ही रहेगी अगर पहले precious metals की बात करें तो precious metals में हमने एक हलका profit booking देखा था कल के session में क्योंकि जो US consumer conference data है वो positive आया था इस week में and वो थोड़ा सा pressure rate किया है क्योंकि dollar index में हमने थोड़ा सा एक बड़ा देखा है और yields में भी bond yields में भी थोड़ा सा एक up move देखा था but मेरे इसाब से dollar index और yields दोनों ही थोड़े से sideways रहेंगे क्योंकि first week में we have non-farm payrolls as well as जो FOMC meet है वो है तो मेरे इसाब से उससे थोड़ा sideways रहेगा और ये gold के लिए थोड़ा supportive रह सकता है MCX पर जो MCX gold है वो around 47,600 का एक strong support पर है जो की 252 day moving average का support है अगर उसे breach नहीं करता तो मेरे इसाब से prices में फिर से एक बर हम उच्छाल देख सकते है इसलिए हमने एक buying strategy recommend की है towards 47,800 और target हमारा रहेगा 48,200,300 था and stop loss रहेगा 47,600 था similarly silver में भी हमने एक अच्छा action देखा था हला कि industrial metals में जो कमजोरी आई है उससे थोड़ा सा थोड़ा सा subside हुआ है market लेकिन एक correction required था क्योंकि काफी अच्छा momentum हमने silver में देखा था but silver में ऐसा लगता है कि जब तक कि 64,500 64,000 hold है I think तब तक के लिए एक positive momentum रहेगा और हमारा जो target है वो around 65,500 का है finally अगर crude की बात करें तो crude में कल inventory data के वज़े से एक pressure आते हुए देखा है काफी अच्छा build-up दिखाया था कल के inventory report में और हमें लगता है कि ये जो fall है वो continue रह सकता है 6,120, 6,080 तक के levels possible है MCX पर इसलिए हमने sell की recommendation दी है अगर rise आता है टूर्ज 6,240, 6,260 एक बार short करके चल सकते है for a target of 6,120 और जो इसका resistance है गोल्ड, सिल्वर और कच्छे तिर में ये रंडीती आपको सुझा दे लिए बहुत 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 शुक्रिया रविंद्र हमाई साथ जुणने के लिए और ये रंडीती हमारे दर्शकों को सुझाने के लिए तो यहाँ पर नज़र रखे लेवल स्टॉप लॉस भी आपके स्क्रीम पर लगातार फ्लाश हो रहे है लेकिशली अब आगे बढ़ते हैं और ब्रोकरिज हाउस के रड़ा पर आज कौन से स्टॉक्स हैं ये भी समझ लेते हैं में जे साथ में जे से होगी ओवरवेट की रेटिंग बर करार रखी है लक्ष रखा है 190 रुपीज पर शेयर का CLSA ने SBI लाइफ पर खरीदारी की राई बर करार रखी है लक्ष उपर करके 1800 रुपीज पर शेयर कर दिया है JP Morgan ने SBI लाइफ पर ओवरवेट की राई बर करार रखी है लक्ष रका है 1380 रुपीज पर शेयर का Morgan Stanley ने Indecent Bank पर Overweight की राइबर करार रखी है लक्ष रका है 1500 रुपीज पर शेयर का Morgan Stanley ने Titan पर खरीदारी की राइबर करार रखी है लक्ष रका है 2,501 रुपीज पर शेयर का Nomura ने Indecent Bank पर खरीदारी की राय बरकरार रखी है लक्ष रखा है 1360 रुपीज पर शैका Morgan Stanley ने ITC पर ओवरवेट की राय बरकरार रखी है लक्ष रखा है 251 रुपीज पर शैका CS ने मारुती पर आउट परफॉर्म की रेटिंग बरकरार रखी है लक्ष रखा है 87.59 रुपीज पर शैका GS ने अदानी पोर्ट पर खरीदारी किराय बरकरार रखी है लक्ष रखा है 7.80 रुपीज पर शैका ओके तो यह सारे ब्रोकरेज हाउस के रेपोर्ट्स थे चहांपल की आज नजर लख में चाहिए धेर सारे रेपोर्ट्स आज देखने को में रहें बहुत अधा शुक्रिया खायत क्याती यह साई टीटील्स हमाइसार शेयर करने के लिए तो गुर्मारी स्वादेश में मुझ यह सारे दीजी आज़ा जाता